हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे कफ दोष की, जिसको आप सिंपल भाषा में वाटर रिटेंशन बोलते हो। हम जब भी बात करते हैं कफ दोष की, उससे ये समझ आता है जिनकी तासीर कफ वाली होती है उनमें ज़्यादातर स्वेलिंग की या वाटर रिटेंशन की जो टेंडेंसी है वो ज़्यादा होती है। दोस्तों, जिनमें भी ये टेंडेंसी होती है उससे कि स्पेशली उनकी जो नर्वस सिस्टम पे है उस पर बहुत प्रभाव पड़ता है, क्योंकि जब भी उनको स्वेलिंग होती है, चाहे वो थोड़ा वॉक करके हो, लंबी ट्रैवलिंग के कारण हो या कोई भी अन्य कारण से जिससे कि उनकी बॉडी में स्वेलिंग आती है, तो उनको साथ में पेन भी शुरू हो जाता है उस जगह पर, क्योंकि नर्वस सिस्टम अफेक्ट होता है। जो आपकी स्वेलिंग है वहाँ पर नर्वस सिस्टम को दबाती है और उस पर प्रभाव डालती है। तो सिंपल है, आप उस वक्त कोई पेन किलर ना लें, पेन किलर आपके लिए शायद सही नहीं है, तब आपको एंटी इन्फ्लेमेटरी ड्रग्स को लेना चाहिए। और आपके घर में भी दालचीनी, गार्लिक, ऐसी बहुत सारी एंटी इन्फ्लेमेटरी हर्ब्स होती हैं, इवन की काली मिर्च भी, जिनको लेने से आपकी स्वेलिंग कम हो जाएगी और आपका पेन नेचुरली नॉर्मली ही कम हो जाएगा। Thank you.